Is welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय पर क्या करंट एनर्जीज है डियर गाइस आपके पर्सन की देखेंगे। और आज जो मैं एनर्जीज़ को देखने जा रही हूँ, काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्टेड रीडिंग है, जो काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट मुझे की गई है इस रीडिंग को करने के लिए कि जो पर्सन है उनको आपसे आपकी ज़्यादा परवाह है या फिर जो थर्ड पर्सन है, फैमिली है या फिर कोई भी थर्ड पार्टी है या फिर उसकी ज़्यादा मतलब केयर है, परवाह है या फिर उसके लिए ज़्यादा सोचते हैं, ठीक है। तो किसके लिए ज़्यादा मतलब उनके दिमाग में चलता है, उनकी फीलिंग्स है, तो इसी चीज़ को आज की टैरो कार्ड में देखेंगे, इस एनर्जीज़ को। एंड जो भी होगा मतलब थोड़ा सा आप लोग उसको सुन लीजिएगा, मतलब सच्चाई जो भी है मुझे भी नहीं पता, अभी मैं एनर्जीज़ को चेक करूँगी कि क्या है उनके दिल की हकीकत या असलियत जो भी है, आ, देखेंगे। सो, देखिए पूरी तरीके से फर्स्ट कार्ड तो यहाँ पर यही कह रहा है कि फसाव है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एनर्जीज़ ही जो फर्स्ट कार्ड आया है वो एनर्जीज़ ही मेरे को यहाँ पर फसाव वाली आई हुई है कि आपके पर्सन जो है वो काफ़ी ज़्यादा फसाव में है। तो इस कार्ड को थोड़ा सा क्लैरिफाई भी करेंगे, ठीक है। सो जनरल रीडिंग है, टाइमलेस है, सभी लोग इस रीडिंग को देख सकते हैं। वैसे मेरी रीडिंग उसी को मिलेगी जिसकी एनर्जीज होगी, हर किसी को तो मिलेगी नहीं। तो सो देख लेते हैं। सो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। सो देखते हैं कि क्या है एनर्जीज आपके पर्सन के दिल में, किसके लिए फीलिंग्स ज़्यादा हैं, किसके लिए ज़्यादा परवाह है और वो फीलिंग्स किसके लिए। तो यहाँ पर मैं आइसोलेशन का कार्ड भी देख रही हूँ। फर्स्ट कार्ड आप देख रहे हो आपके पर्सन की तरफ से, तो काफ़ी ज़्यादा आपके पर्सन यहाँ पर मेरे को जो उनकी एनर्जीज आ रही है, सैड एनर्जीज आ रही है, आप खुद भी इस कार्ड को देख रहे होगे तो बहुत ज़्यादा मतलब यहाँ पर रोते हुए एनर्जीज आ रही है। ऐसा रोते हुए एनर्जीज क्यों आई है, इस चीज़ को देखेंगे, डिफाइन करेंगे। एंड यहाँ पर पास्ट को भूल नहीं पा रहे हैं, ठीक है। मे बी यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें आपकी ऐसी देख रही हूँ कि जैसे आप बहुत ज़्यादा मतलब उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हो अपने पर्सन से, ठीक है। ये चीज़ को मैं यहाँ पर आपकी जो है मुझे वाइब्रेशन मिल रही है, अगर यस तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। कुछ लोगों को मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग कि ड्रीम्स आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप ड्रीम्स में देख रहे हो और कुछ साइन भी आपको मिल रहे होंगे अपने पर्सन से रिलेटेड। तो आ, साइन अगर आपको मिल रहे हैं और अगर आपको ड्रीम्स में आ रहे हैं तो यहाँ पर जो मेरे को एनर्जीज दिख रही है वो इससे रिलेटेड दिख रही है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं, इसलिए आपके ड्रीम्स में आपके पर्सन आ रहे हैं। या फिर साइन आपको लाइक जैसे नेम वगैरह दिखना उनका, या फिर आ, उनका एहसास होना, आ, उनकी जैसी जैसी उनकी वॉइस है, जैसी आवाज़ है, वो आपको आ, अचानक से सुनाई देना, और लाइक बहुत ज़्यादा मिस करना, सुबह के टाइम ज़्यादा याद करना और रात के टाइम सोते समय बहुत ज़्यादा मतलब अच्छी एनर्जीज़ की मतलब बस अब कहीं ना कहीं मतलब जुड़ना चाहते हैं, नज़दीक आना चाहते हैं, ऐसी फीलिंग्स अगर है तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में। एंड ट्रैवल की एनर्जीज़ यहाँ पर आ रही है, तो कहीं ना कहीं ट्रैवल की एनर्जीज़ क्यों आई है इसको भी डिफाइन करेंगे। पहले मैं राशियाँ बता देती हूँ, देन उसके बाद मैं इन कार्ड से डिफाइन कर लेती हूँ। सो, राशियाँ यहाँ पर जो आ रही हैं मेरे को Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Scorpio, Libra, Gemini, Leo and Cancer दोनों ही दिख रही हैं आज। एरीज, कैप्रिकॉन, यहाँ पर ये राशियाँ मेरे को नज़र आ रही हैं। लेकिन सबसे पहले चीज़ मैं यहाँ पर ये बोलूँगी कि आपके पर्सन के जो माइंड है उसमें पूरी तरीके से कहीं ना कहीं थर्ड पर्सन का कंट्रोल मेरे को नज़र आ रहा है। आपके पर्सन की जो फीलिंग्स आ रही हैं, जो एनर्जीज आ रही है, उस पर बहुत अधिकतर थर्ड पार्टी ने अपना कब्जा जमा रखा है। मतलब आपके पर्सन का माइंड ही जो है वो चेंज हो गया है। जैसे कि पहले मेरे को दिख रहा है कि उनकी फीलिंग्स आपको लेकर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव थी, अब वो एनर्जीज बिल्कुल पूरी तरीके से इस समय तो बदली हुई नज़र आ रही है, बाकी का देखेंगे। और पास्ट में भी मुझे ऐसा लग रहा है कहीं कहीं पर किसी किसी जगह पर आपके जो पर्सन है, मेरे को ऐसा लग रहा है कि पास्ट को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, मतलब पास्ट बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। एवरी डे जो है वो आपको याद करते हैं, पास्ट की बातें बहुत ज़्यादा इनके माइंड में चल रही हैं। आइसोलेशन की एनर्जीज पूरी तरीके से अपने आप को अकेला अकेला महसूस कर रहे हैं। अब जब थर्ड पर्सन है अगर उनकी लाइफ में, या थर्ड पार्टी है कहीं ना कहीं, जस्ट ए मिनट, तो फिर वो इतना ज़्यादा पास्ट को क्यों याद कर रहे हैं? क्योंकि इस चीज़ को भी थोड़ा क्लैरिफाई करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मुझे कुछ एनर्जीज में आपके पर्सन बिल्कुल मतलब एक तरीके से यहाँ पर कुछ कुछ क्षण ऐसे हैं उनकी डेज़ में या कुछ आवर्स कुछ टाइम ऐसे हैं जिसमें वो रो देते हैं आपको याद करके, और उनको ऐसा लगता है कि मतलब आप उन्हें आकर संभाल लो, या फिर आप उनकी लाइफ में वापस आ जाओ, या सब कुछ जो है वो पहले जैसा हो जाए, एकदम ठीक हो जाए। क्योंकि यहाँ पर बहुत कुछ भटकाव मेरे को यहाँ पर थर्ड पर्सन का दिखाई दे रहा है। कुछ एनर्जीज मेरे को यहाँ पर जो दिख रही हैं वो द आउटसाइडर की है, मे भी ब्लॉक किया हुआ है आपको। आपकी ये जो कार्ड है इसमें एनर्जीज आ रही है कि पूरी तरीके से मतलब ब्लॉक कम्युनिकेशन है, ब्लॉक है, और अनब्लॉक करने के लिए आई थिंक अपना और आपके पर्सन का जो रिश्ता है वो आपने अनब्लॉक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा आप एफर्ट्स कर रहे हो, जो भी दिख रहा है मुझे। और बहुत ज़्यादा ज़्यादा आपने कॉल मैसेज किया, बहुत ज़्यादा समझाया होगा आपने डेफिनेटली, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है वो यहाँ पर यही आ रही है कि आ, जो पर्सन है उन्होंने आपके साथ आ, करीबन रिश्ता ख़त्म ही कर दिया है या फिर तोड़ ही दिया है बिल्कुल रिश्ता, ठीक है। और आप लाख समझा रहे हो उनको, ये चीज़ समझ में आ रही है मेरी, क्योंकि यहाँ पर वाइब्रेशन जो मुझे मिल रही है बहुत ज़्यादा एफर्ट्स आपके दिखाई दे रहे हैं, हर तरीके के एफर्ट्स कर रहे हो कि उनके दिमाग में समझ में आ जाए कि मतलब आप आप सही नहीं कर रहे हो, आप गलत कर रहे हो, आप रॉन्ग वे पर जा रहे हो, ठीक है। लेकिन वो अंडरस्टैंड शायद नहीं किया उन्होंने और पूरी तरीके से ब्लॉक कर दिया। कॉल मैसेज आपके या फिर आपकी कोई भी बात उनको अभी इस समय पर समझ में नहीं आ रही है, ये चीज़ मैं देख रही हूँ। प्रेजेंट सिचुएशन मेरे को यहाँ पर ज़्यादा नज़र आ रही है। फ्यूचर की एनर्जीज़ भी बहुत ज़्यादा चेंजेस है, बट प्रेजेंट से बहुत ज़्यादा चेंजेस है, बट कुछ लोगों में मुझे आपके पर्सन इस समय पूरी तरीके से स्ट्रेस में दिख रहे हैं, ठीक है, और बहुत ज़्यादा मतलब वो सोच रहे हैं, इस तरीके से सोच रहे हैं कि मतलब क्यों वो उन्होंने आपका साथ छोड़ा या क्यों उन्होंने इस रिश्ते को अपनाया या फिर क्यों किसी किसी को इतना ज़्यादा हक दिया कि वो उसको उस रिश्ते को पूरी तरीके से मतलब उसकी इन्वॉल्वमेंट का हक क्यों दिया किसी को इतना ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पर मेरे को फैमिली इशू भी दिख रहा है, फैमिली इशू है, कास्ट इशू। लेकिन मेन चीज़ यहाँ पर यह है कि आपने आपने इतने एफर्ट्स किए इनको रोकने के, इन और इनको मतलब कि ये ना आगे बढ़े, ना थर्ड पर्सन में जाए, ठीक है, चाहे आपका कोई भी रिलेशन हो इनका, क्योंकि सारे रिलेशनशिप के लिए आप देख सकते हैं, लेकिन फिर भी I think आपके पर्सन ने आपकी बात को नहीं समझा, अंडरस्टैंड नहीं किया, उसके बीच में आपके और उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा झगड़े वगैरह भी मेरे को दिख रहे हैं कि झगड़े भी हुए हैं और कहीं कहीं बहुत ज़्यादा नाराज़गी भी आपके पर्सन की मेरे को दिख रही है कि बहुत ज़्यादा गुस्से में और बहुत ज़्यादा आर्ग्यू आप दोनों के बीच में हो गई। यहाँ पर कमिटमेंट जो दिया था, वादा जो किया था वो भी तोड़ दिया, ये भी चीज़ दिख रही। बहुत ज़्यादा अकेलापन फील कर रहे हो। कुछ कुछ एनर्जीज़ मेरे को यहाँ पर पता नहीं किसकी एनर्जीज़ है, I don't know, but यहाँ पर एनर्जीज़ है और एनर्जीज़ यहाँ पर ये कह रही है कि कुछ जो पर्सन है वो आपकी बहुत बेसब्री से मतलब आ, आपकी तरफ आते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा मतलब स्ट्रेस में है और इस समय वो सिर्फ यही सोच रहे हैं कि मैं जो ये फसाव है उनकी लाइफ में थर्ड पर्सन से रिलेटेड, ठीक है, इस पर्सन इस फसाव से बाहर निकले और आपकी लाइफ में जो है वो वापस से कम बैक हो। अब मैं इस कार्ड्स को थोड़ा डिफाइन करूँगी ताकि एनर्जीज जो है वो प्रॉपर अंडरस्टैंड करे। सो <coughs> एंजल्स से प्रेयर करूँगी कि एंजल्स मेरे जो भी सब्सक्राइबर हैं उनका रीयूनियन हो जाए। एंजल्स से प्रेयर करूँगी कि जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं उनकी लाइफ में हैप्पीनेस आए। सो एंजल्स से मैं प्रेयर करूँगी कि एंजल्स मेरे जो भी सब्सक्राइबर हैं उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ सुख आए और उनकी लाइफ में हर इच्छा जो है वो पूरी हो। सो यहाँ पर क्लैरिफाई करेंगे, डिफाइन करेंगे। एंजल्स प्लीज़ हेल्प मी, मेरे सब्सक्राइबर्स को हेल्प करें। एंजल्स प्लीज़ डिफाइन करें, उनकी एनर्जीज जो भी है वो सामने से लेकर आएँ कि क्या एनर्जीज़ है उनके पास, उनके बारे में क्या सोच रहे हैं। देखिए यहाँ पर आप दोनों के बीच में जो भी आ, कास्ट इशू था, क्योंकि यहाँ पर मेरे को आपकी मैरिज में दिख रहा है कि कास्ट इशू था और कास्ट इशू की वजह से कहीं ना कहीं आ, आपके रिलेशनशिप में डिस्टर्बेंस था। जो थर्ड पर्सन था वो बहुत ज़्यादा मतलब आपके पर्सन को उन्होंने प्रेशराइज़ किया पूरी तरीके से कि नहीं आपको इस रिलेशन में नहीं जाना है, या फिर आ, मतलब पूरी तरीके से मिसगाइड कर दिया, जिसकी वजह से आपके पर्सन ने कहीं ना कहीं आपके साथ उस टाइम पर तो आपका साथ छोड़ दिया, लेकिन अभी जो मेरे को यहाँ पर क्लैरिफाई मैं कर रही हूँ इन एनर्जीज़ को, तो यहाँ पर मेरे को आपके पर्सन इस समय जो उन्होंने स्टेप लिया था मतलब थर्ड पर्सन के रिश्ते में जाने में या थर्ड पार्टी को बहुत ज़्यादा उन्होंने उस समय इंपॉर्टेंस दी, आपकी चीज़ों को नहीं सुना, आपकी बात को नहीं सुना। अब इस समय आ, आपके पर्सन जो है वो इन चीज़ों से बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आ रहे हैं और वो अंदर ही अंदर उनका मन जो है वो बहुत ज़्यादा घबरा रहा है और उनको लग रहा है कि मतलब मैं मुझे रा, राइट पाथ पर चलना चाहिए और मुझे जो है वो अपने पर्सन की बात को मैंने क्यों नहीं सुना। इस एनर्जीज में मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है। अभी मैं ट्रैवल की जो एनर्जीज आ रही है इसको भी थोड़ा क्लैरिफाई करूँगी और क्लीनिंग टू द पास्ट की एनर्जीज को क्लैरिफाई करना चाहती हूँ मैं। सो, देखिए आपके पर्सन की जो एनर्जीज आ रही है, पैशन की एनर्जीज आ रही है, यहाँ पर जो ट्रैवलिंग है, दूसरा चीज़ है क्लीनिंग द पास्ट, ये जो कार्ड है इन दो कार्ड को मैं डिफाइन कर रही हूँ। तो मुझे यहाँ पर ये कार्ड आ रहा है और ये कार्ड यहाँ पर ये बोल रहा है कि आपके पर्सन आपसे दूर हैं, ठीक है। इस समय उनकी और आपके बीच में बहुत ज़्यादा दूरियाँ हैं, लेकिन ये दूरियाँ जो हैं वो उन पर सही नहीं जा रही हैं, ठीक है। और वो आपसे मिलने के लिए आ सकते हैं या फिर आ, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो खुद ही कोई कॉल कर दे, क्योंकि उनकी जो एनर्जीज़ है वो एनर्जीज़ यहाँ पर यही है कि वो जो स्ट्रेस, जो आपके बीच में जो डिस्टेंस है उस डिस्टेंस की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। काफ़ी चीज़ें जो हैं वो आप लोगों के बीच में डिस्टर्ब चल रही हैं, क्योंकि आपके पर्सन पूरी तरीके से ऑन ऑफ सिचुएशन में है। ब्लॉक तो कर दिया है उन्होंने, ठीक है, दबाव में आकर प्रेशराइज होकर या फिर नाराज़गी गुस्से में ब्लॉक कर दिया है, या फिर मान लीजिए सोशल मीडिया पर ब्लॉक नहीं किया है तो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो ब्लॉक सोशल मीडिया पे किया हो, चाहे आपस में मतलब बातचीत बंद, आप बातचीत मतलब बंद करके ही ब्लॉक किया हो, है ना, नो कम्युनिकेशन। लेकिन यहाँ पर मेरे को इनकी जो एनर्जीज दिख रही है कि मन जो है ना वो इनका बार बार इस तरफ हो रहा है, क्योंकि आपके लोग आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा पैशन है इनके माइंड में, और ये जो है वो मतलब इनकी जो फीलिंग्स है वो आपको लेकर बहुत ज़्यादा हार्ट टचिंग फीलिंग्स दिख रही है, ठीक है। और ये आपकी लाइफ से जाना नहीं चाहते हैं, भले ही इस समय ये मूव ऑन कर चुके हैं, लेकिन एक मन होता है हर इंसान का जो किसी ऐसे इंसान को नहीं छोड़ना चाहता है जो बहुत ज़्यादा दिल के करीब हो। और मुझे यहाँ पर जो एनर्जीज मिल रही है, जो एंजल्स मुझे गाइड कर रही हैं, वो यहाँ पर यही गाइड कर रही हैं कि जो पर्सन है आपके, वो आपके लिए उनके दिल में हार्ट टचिंग फीलिंग्स है। जो हार्ट टचिंग फीलिंग्स होती है, मतलब जो दिल से दिल का जो रिश्ता होता है वो रिश्ता इतनी आसानी से ख़त्म नहीं होता है। तो जो कार्ड है यहाँ पर ये इस चीज़ को बता रहे हैं कि पास्ट की जो आपकी मेमोरीज़ होंगी, जो पास्ट की आपकी यादें होंगी, वो यादें जो हैं वो यहाँ पर उनके दिमाग में बहुत ज़्यादा छाई रहती हैं, सोचते रहते हैं उस तरफ। तो ये जो है वो वापस से आपकी लाइफ में रिटर्निंग की एनर्जीज आ रही है कि मतलब काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं कि मैं या तो चला जाऊँ वापस आपके पास, या फिर जो प्रॉब्लम्स जो आप दोनों के बीच में आ रही है उन प्रॉब्लम्स को क्लियर करने के लिए एफर्ट्स कर रहे हैं, ये भी चीज़ मैं देख रही हूँ। दूसरा यहाँ पर फैमिली इशू जो भी है आप लोगों के बीच में, किसी के भी बीच में फैमिली इशू मेरे को दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है उसमें फैमिली इशू मेरे को बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है कि फैमिली का इशू है आप लोग के बीच में, और फैमिली का प्रॉब्लम की वजह से आप लोग कनेक्ट नहीं हो पा रहे हो, है ना। तो जितने भी फैमिली इश्यूज़ हैं, जित, जितने भी लोग मेरे को रीडिंग इस समय देख रहे हैं, मेरी हीलिंग हो रही है उनकी फैमिली इशू की, मतलब काफ़ी हद तक जो आपके पर्सन हैं उनकी तरफ से कोशिश की जा रही है फैमिली को मनाने की, ठीक है। क्योंकि अगर फैमिली नहीं तैयार है, फैमिली का सपोर्ट नहीं है आपको, आपके रिश्ते को, तो यहाँ पर दो चीज़ें निकल कर आ रही हैं, या तो पूरी तरीके से आपके पर्सन फैमिली को आ, मतलब मनाने में लगे हैं, फैमिली को आ, बोलने में लगे हैं कि मतलब आ, आप जो है वो मेरा साथ दो, मेरा सपोर्ट करो। एंड कुछ चीज़ों में मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि अगर आपकी फैमिली है और आप मैरिड कपल हैं और आप लोगों के बीच में कोई चाइल्ड है या फिर कुछ आगे की फ्यूचर प्लानिंग है लाइक चाइल्ड से रिलेटेड या फैमिली से रिलेटेड, तो यहाँ पर मेरे को दिख रहा है कि आपका रिश्ता जो है मैरिज कपल है, अगर आप टूट रहा है रिश्ता तो यहाँ पर नहीं टूटेगा, ठीक है। आ, क्योंकि आपके जो पर्सन है वो इस समय आ, मतलब उनका ध्यान, उनको फोकस जा रहा है वो आपके ऊपर जा रहा है कि नहीं मुझे अपने रिश्ते को, अपनी उसको इम्पोर्टेंस देनी चाहिए। तो काफ़ी ज़्यादा इस समय आपके बारे में सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर आपकी फैमिली है, ठीक है, आप मैरिड कपल हैं और आपसे आपका फ्यूचर प्लानिंग है या आप लोग इस समय कोई चाइल्ड को टेक केयर कर रहे हो, तो यहाँ पर आपके पर्सन इस समय रिश्ते के बारे में सोच रहे हैं, परिवार के बारे में सोच रहे हैं, उनके माइंड में चल रहा है कि नहीं मुझे इस तरह के मतलब कोई ऐसा रॉन्ग स्टेप नहीं लेना है जो मेरा। दूसरा चीज़, अगर कोई पास्ट का ऐसा आपका रिलेशन है, ठीक है, तो भी यहाँ पर मेरे को पास्ट का कोई इशू है, पास्ट का कोई रिलेशन है, तो उसमें मुझे वहाँ पर वो भी चीज़ें नज़र आ रही हैं। और बाबा मुझे एंजल्स जो है वो दिख रही हैं। <laughs> कई बार मेरे को यहाँ पर एंजल्स दिखी है तो मुझे लग रहा है कि कोई न्यू बिगनिंग भी आपकी होने वाली है, क्योंकि बिल्कुल बार बार जो है वो यहाँ पर एनर्जीज मिल रही है, तो बहुत पॉजिटिव एनर्जीज मिल रही है। दूसरा यहाँ पर मैं देख रही हूँ कुछ ऐसी सीक्रेट्स हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा सीक्रेट्स हैं ऐसे जो शायद आपके पर्सन ने आपको नहीं बताए थे, ठीक है। यहाँ पर जो इस कार्ड इनको डिफाइन करेंगे तो सीक्रेट्स हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो वो साइलेंस हैं और वो छुपा रहे हैं, चाहे आपका मैरिड रिलेशनशिप हो, डिफरेंट साइड मैरिड हो, आप लव रिलेशनशिप में हो, फ्रेंड्स में हो, किसी में भी हो, लेकिन यहाँ पर कुछ सीक्रेट्स हैं जो बहुत ज़्यादा ऐसे सीक्रेट्स हैं जो उन्होंने दबा के रखे हैं अपने दिल में और आज तक उन्होंने उजागर नहीं किए हैं, लेकिन आप आपको लगता है कि हाँ कुछ छुपा रहे हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो वो बताना नहीं चाहते हैं, तो वो सीक्रेट्स जो है ना वो आपके पर्सन को लगता है कि मुझे शेयर कर देना चाहिए, ठीक है, और शेयर करके जो है इस रिश्ते को मतलब पूरी तरीके से अपना जो रिश्ता है उसे बचाना चाहिए। क्योंकि यहाँ पर देखिए जो सीक्रेट्स इन्होंने छुपाए हैं, जो चीज़ें आपसे छुपाई हैं, वो काफ़ी ज़्यादा, एक तो आप लोगों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग, दूसरा जो उनकी गाइडेंस है, मतलब जो कोई भी गाइड उनको कर रहा है वो गाइडेंस ठीक नहीं है, जिसकी वजह से ये अपनी दिल की राज जो है जो पहले बता देते थे वो उन्होंने छुपा लिए थे, तो वो आप जाके यहाँ पर काफ़ी मतलब आपको बताना बताएंगे आपको, मतलब सोच रहे हैं इस तरफ कि हाँ मुझे बता देना चाहिए, मुझे छुपाना नहीं चाहिए, क्योंकि उससे उनका रिश्ता और डिस्टर्ब हो रहा है। और ये या मतलब बहुत ज़्यादा फीलिंग्स ना आ रही है, मतलब एक डीप फीलिंग्स आ रही है। मैं आपको सिर्फ अपने मुंह से बता सकती हूँ, इनकी एनर्जीज़ जो मैं महसूस कर रही हूँ, अगर मैं उस एनर्जीज़ को आपको बता दूँ तो आप शॉक्ड हो जाएंगे कि इतनी गहराई से आपके बारे में सोच रहे हैं। मतलब इतनी गहराई से अगर कोई किसी के बारे में सोच रहा है तो समझ लीजिए कि उसका जो माइंड का फोकस है वो सिर्फ कितना ज़्यादा मतलब फोकस हम किस चीज़ पर करते हैं, खुद से सोच के देखिए। फोकस हम सिर्फ उस चीज़ पर करते हैं जो हम चाहते हैं, ठीक है, जो हमारी डिज़ायर है, जो हम डिज़र्व करते हैं, जो जिसको हम दिल से चाहते हैं कि हाँ भाई ये चीज़ मेरी हो जाए या फिर ये पर्सन मेरा है। तो आप समझ लीजिए कि आपके पर्सन का फोकस पूरा इस समय आपकी तरफ है और जो भी चीज़ें उन्होंने आपसे सीक्रेट छुपाए थे अभी तक, वो उनको लग रहा है कि नहीं मुझे इस सीक्रेट्स को नहीं छुपाना है। दूसरी चीज़, यहाँ पर मुझे कुछ कार्ड्स यहाँ पर आए हुए हैं, कार्ड यहाँ पर आया हुआ है। तो देखिए आपके पर्सन का जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन था, जिसमें आपने I think बहुत ज़्यादा उनको बोला था कि प्लीज़ ब्लॉक कॉन्टैक्ट ओपन कर दो, मुझसे बात करो, आप किसी मेरा रिलेशन को मत ख़त्म करो, इतने सालों पुराने रिलेशन को मत तोड़ो। लाइक अगर ऐसा कुछ भी आपने कहा था और उन्होंने फिर भी आपकी एक ना सुनी और ब्लॉक करके चले गए, बीच में से बात ख़त्म कर दी, रिश्ता तोड़कर चले गए, आपको अकेला छोड़कर चले गए, ऐसी एनर्जीज़ अगर आपकी थी जैसे मैंने आपको अभी बताया था, तो इसमें आपके जो पर्सन का कार्ड इसमें डिफाइन किया है तो उनकी तरफ से जो एनर्जीज़ आई है वो यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि मैंने इतने दिनों के नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में बहुत कुछ चीज़ें सीखी हैं। अब इस कार्ड को थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा तो आपको आपके पर्सन की एनर्जी साफ देखने को मिलेगी कि वो कितना ज़्यादा मतलब इस समय आ, परेशान हो रहे हैं और वो एक तरीके से सॉरी बोल रहे हैं। और यहाँ पर कार्ड में लिखा भी है कि फॉर गिविंग एंड लर्निंग, मतलब बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं फॉर गिविंग जो उन्होंने माफ़ कर दो ये तो बोल ही रहे हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो उन्होंने सीखी, ठीक है, मतलब जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन था उसमें बहुत सारी चीज़ें उन्होंने सीखी। और इस दौरान नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में अभी भी मतलब उन्होंने ये चीज़ महसूस कर ली है कि विदाउट you जो लाइफ है वो कितनी डिफ़िकल्ट है। और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर मेरे को जो नज़र आ रही है वो इसमें यहाँ पर यही चीज़ नज़र आ रही है कि आपके पर्सन जो हैं उन्होंने ये महसूस किया कि जो फीलिंग्स उनकी आपके लिए है वो फीलिंग्स उनकी किसी और के लिए नहीं है। ये एनर्जीज़ मेरे को बहुत ज़्यादा मतलब दिख रही है। सबसे ज़्यादा मुझे यही चीज़ इस समय लगी है। I don't know किसकी एनर्जीज़ है, बट अगर ऐसी सिचुएशन आपकी थी कि आप इतना ज़्यादा उनको रिक्वेस्ट कर रहे थे, बोल रहे थे, तो आपको आपके पर्सन को लेसन मिल चुका है। घबराइएगा मत, उनको ईश्वर ने समझा दिया है कि आ, मतलब कोई भी रॉन्ग पाथ पर चलना क्या होता है और राइट पाथ पर चलना क्या होता है, ठीक है। सो अगेन जो है वो एंजल से प्रेयर करूँगी कि प्लीज़ एंजल्स मेरे सब्सक्राइबर की हर विश पूरी हो, मेरे सब्सक्राइबर्स का रियूनियन हो जाए। एंड देखते हैं कि इसमें आपके करियर के लिए क्या निकल कर आता है, करियर के लिए क्या निकल कर आता है। देखिए करियर में यहाँ पर मेरे को दिख रहा है कुछ जगह पर आप बहुत ज़्यादा मतलब हार्ड हार्ड वर्क कर रहे हो, ठीक है, लेकिन हार्ड वर्क करने के बाद भी ओके हार्ड वर्क करने के बाद भी आप कहीं कहीं किसी किसी जगह पर बहुत ज़्यादा मतलब आ, कर नहीं पा रहे हो, मतलब हार्ड वर्क आपका जारी है। मैं ये नहीं कह रही हूँ, आप बहुत मेहनत कर रहे हो अपने काम के लिए, अपने वर्क के लिए, लेकिन आपका वो चीज़ में मन नहीं लग रहा है। तो मैं यहाँ पर जो एनर्जीज़ को देख रही हूँ उस एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग देखिए आपकी जो एनर्जीज़ है उसमें कभी कुछ मेरे को बैलेंसिंग चीज़ें नज़र आती देखने को मिल रही हैं, मतलब बैलेंस करने की ज़रूरत है। ये भी मैं बोलूँगी कि कुछ कुछ चीज़ें तो बैलेंस हो रही हैं, बट आपको बैलेंस करने की बहुत ज़्यादा नीड है, क्योंकि कार्ड यहाँ पर बोल रहा है आपको कि आपको हर चीज़ में बैलेंस बनाना पड़ेगा, क्योंकि आपके करियर में सुधार हो रहा है और करियर में आगे जाके एनर्जीज अच्छी है, क्योंकि जो एंजल्स हैं, जो गॉड हैं, वो आपके साथ हैं। आपने जो प्रेयर की है वो प्रेयर जो है वो आपकी कबूल की गई है और ब्लेसिंग एनर्जीज़ है, मतलब गॉड आपका साथ दे रहे हैं पूरा। लेकिन आपको थोड़ा सा खुद से भी आपको बैलेंस करने की ज़रूरत है। बाकी का रिकवरी का कार्ड है, जो चीज़ें आपकी लॉस हो रही थी या जो पूरी तरीके से आपको लग रहा था कि अरे मेरा मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ या मैं इतना जॉब की तैयारी या फिर बिजनेस किसी भी चीज़ में, लेकिन फोकस नहीं कर पा रहे हो, कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम्स हो रही थी जॉब में, सर्च करने में या फिर मिलने में, लाइक कोई भी। तो यहाँ पर करियर से रिलेटेड चीज़ें बहुत कुछ इम्प्रूव होने वाली हैं। समय आपका बहुत अच्छा आने वाला है करियर से रिलेटेड भी, ठीक है। लेकिन फिर वही चीज़ मैं दोबारा से बोलूँगी, क्योंकि मेरा ध्यान बार बार इस चीज़ की तरफ जा रहा है, तो मतलब एंजल्स मुझे गाइड कर रही हैं कि मैं आपको बता दूं कि हर चीज़ में बैलेंस करने की ज़रूरत है। सो बैलेंस जो है वो ज़रूर करिएगा अपने करियर में, रिलेशनशिप में, अपनी हर चीज़ में, हेल्थ में, मतलब हर चीज़ को बैलेंस में लेकर आएगा। So dear guys, I hope so connect की होगी मेरी रीडिंग। बताइए कितना कनेक्ट किया है। पर्सनली आपको गाइडेंस लेनी है, रीडिंग लेनी है, तो मेरा नंबर जो है वो वीडियो पर मिल जाएगा आपको, वहाँ से लेकर मुझे मैसेज कर सकते हैं। Take care, bye bye.